गेहूँ के आटे का मज़ेदार नाश्ता बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप गेहूँ का आटा। पहले मैंने हाफ़ कप लिया है और हाफ़ कप में और ऐड करूँगी इसमें। तो ये हो गया एक कप गेहूँ का आटा। अब इस नाश्ते को और ज़्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए मैं ऐड करूँगी यहाँ पे वन फोर्थ कप सूजी, बिल्कुल बारीक वाला सूजी है ये। नमक डाल देंगे थोड़ा सा। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ऑयल, रिफाइंड ऑयल। आप यहाँ पे घी भी डाल सकते हैं। तो मैं पहले यहाँ पे तीन टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ, उसके बाद फिर बाद में और ऐड करेंगे। अब सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है, अच्छे से इसको हम रब करेंगे ताकि जो ऑयल है वो अच्छे से आटे में फैल जाए, तभी हमारा जो नाश्ता होगा एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और मुझे यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल कम लग रहा है, मैं ऐड करूँगी इसमें और एक टेबल स्पून ऑयल। तो मैंने यहाँ पे टोटल चार टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है। और ये देखिए जो आटा है इस तरीके से अच्छे से हाथों में बन जा रहा है, इसका मतलब आटे में जो मोइन है वो बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब हम इसका आटा लगाना स्टार्ट करेंगे। अब हम इसका आटा लगाएँगे। आटा लगाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप गुनगुना पानी लिया है। गुनगुना पानी का यूज़ करेंगे और इससे हम जैसा रोटी के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल वैसा ही डो लगाएँगे, सॉफ्ट। ये देखिए हमने इस ऐसा आटा लगा लिया है और ऐसा ही आटा लगाएँगे सॉफ्ट। अब आटे को ऐसे ही छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए ताकि जो आटा अच्छे से सेट हो जाए। तब तक हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक गोभी लिया है, फूल गोभी, और इसको मैंने अच्छे से वॉश करके इसको मैंने ग्रेटर पर ग्रेट कर लिया है। जैसा हम लोग पराठों के लिए ग्रेट करते हैं बिल्कुल वैसा ही। देखिए बिल्कुल बारीक है ये। तो अब हमें इसका जो पानी होता है वो निकालना है। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कॉटन का कपड़ा और नीचे मैंने लगा लिया है स्टेनर। अब देखिए इस तरीके से इसको अच्छे से हम निचोड़ लेंगे ताकि गोभी का जो पानी होता है वो निकल जाए और जो गोभी है बिल्कुल ड्राई हो जाएगी। तो हमें स्टफिंग के लिए बिल्कुल ड्राई गोभी चाहिए। तो इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी है इस तरीके से कपड़े से कपड़े में डाल करके निकाल देंगे। अब गोभी को हम एक अलग कटोरी में निकाल लेंगे। ये देखिए गोभी बिल्कुल ड्राई हो गई है। अगर हम गोभी को निचोड़ते नहीं तो हमारी जो स्टफिंग वो बिल्कुल गीली गीली सी बनती, इसलिए ये गोभी का पानी जो होता है उसको निकालना बहुत ज़रूरी है। अब मैंने यहाँ पे हाफ कप मैंने मटर लिया है। ये बिल्कुल फ्रेश मटर है, इसको मैंने दरदरा पीस लिया है मिक्सर में। और देखिए बिल्कुल ऐसा ही दरदरा पीसना है, बिल्कुल इसका पाउडर नहीं, पेस्ट नहीं बनाएँगे हम इसे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको।
अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पे एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को बिल्कुल बारीक चॉप करेंगे। थोड़ा सा अदरक लिया है, उसको मैंने ग्रेटर पे ग्रेट कर लिया है। दो Green chilli ली है, उसको बिल्कुल बारीक कट किया है। अब डालेंगे इसमें वन फोर टी स्पून साबुत जीरा। हाफ़ टी स्पून डाल रही हूँ मैं यहाँ पे Garam Masala. हाफ़ टी स्पून डालेंगे आमचूर पाउडर। आप इसकी जगह पे चाट मसाला भी ले सकते हैं। Garam Masala और आमचूर पाउडर का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस नाश्ते में। हाफ़ टी स्पून डाल देंगे Chilli flakes, नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो ये देखिए हमारी जो स्टफिंग है वो बिल्कुल रेडी है और आटा भी हमारा सेट हो चुका है। अब हम यहाँ पे मैदे का गाढ़ा घोल बनाएँगे। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो टेबल स्पून मैदा। नमक डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका हमें गाढ़ा पेस्ट बनाना है मैदे का। और ये देखिए इस तरीके से हमने मैदे का गाढ़ा पेस्ट बना लिया है, बिल्कुल ऐसा ही रहना चाहिए, इसको ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। अब हम यहाँ पे एक लोई तोड़ेंगे, जितना बड़ा हम लोग रोटी बनाने के लिए लोई लेते हैं उतना ही बड़ा यहाँ पे लोई लेना है। और इसको अब हम बेलेंगे, बेलने के लिए आटा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये आराम से ऐसे इसको हम पतला बेल लेंगे। ये देखिए रोटी की साइज़ का ये रखेंगे हम इसको, बड़ा बेल लेना है। अब इसके जो कॉर्नर्स हैं उसको कट करके हम निकाल देंगे इस तरीके से और हमें इसे स्क्वायर शेप में लाना है। ये देखिए बन गया स्क्वायर शेप में। अब इसके बीच में हम स्टफिंग रखेंगे और स्टफिंग को बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे, नहीं तो फिर ये खुलने का डर रहेगा। और इसके जो किनारे हैं यहाँ पे हमने जो मैदे का पेस्ट बना के रखा है गाढ़ा, उसको इस तरीके से लगा लेंगे ताकि बंद करते समय ये खुले ना, अच्छे से ये पैक हो जाए। अब देखिए इस तरीके से इसको फोल्ड करके इसके किनारों को चिपका देंगे अच्छे से। और देखिए हमारा जो ये वेज पॉकेट है ये बन के रेडी हो गया है। अच्छे से इसको उंगलियों से चिपकाएंगे, नहीं तो फ्राई करते समय खुलने का डर रहेगा। ये देखिए अच्छे से चिपक गया है। अब एक फोक लेंगे और उससे इसके किनारों को थोड़ा सा डिज़ाइन दे देंगे, इससे डिज़ाइन भी हो जाएगा और ये खुलेगा भी नहीं। ये देखिए बिल्कुल बन के रेडी है। उसी तरीके से मैं आपको एक और बना के दिखा देती हूँ। ये देखिए मैंने इसको बेल करके किनारों को कट कर लिया है और ये बिल्कुल स्क्वायर शेप में आ गया है। अब इसके बीच में हम इस तरीके से स्टफिंग रखेंगे और इसके किनारों पे मैदे का गाढ़ा पेस्ट लगा देंगे। अब हम इसको इस तरीके से बंद कर देंगे, बहुत ही आराम से बंद करेंगे ताकि जो स्टफिंग है वो बाहर ना आने पाए और स्टफिंग को बहुत ज़्यादा नहीं भरना है। अब देखिए इसे किनारों को इस तरीके से अच्छे से बंद कर लेंगे।
लास्ट में एक फोक लेंगे और उसके किनारों पर इस तरीके से डिज़ाइन दे देंगे। तो हमारा देखिए ये वेज पॉकेट बिल्कुल बन के रेडी है। ये देखिए मैंने सभी वेज पॉकेट्स को बना लिया है। अभी हम क्या करेंगे, मैदे का जो गाढ़ा वाला पेस्ट बना के रखा था हमें, उसमें पानी डाल करके इसको हम बिल्कुल पतला कर लेंगे स्लरी की तरह। मैंने यहाँ पे चार वाइट ब्रेड लिए हैं और ब्रेड को मैंने मिक्सर में पीस करके ब्रेड क्रम्स बना लिया है। ये देखिए जितने भी हमने वेज पॉकेट्स बना के रखे हैं उन्हें सबसे पहले हम मैदे के घोल में डिप करेंगे, फिर उसके बाद हम ब्रेड क्रम्ब से अच्छे से उसको कोट कर देंगे। इससे हमारा जो ये वेज पॉकेट्स ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी और करारा हो जाएगा। वेज पॉकेट्स लेंगे और उसको इस तरीके से मैदे के घोल में डिप करेंगे अच्छे से। फिर उसके बाद ब्रेड क्रम्ब से उसको कोट कर लेंगे अच्छी तरीके से चारों तरफ से। इसी तरीके से हम सभी को बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए मैंने सभी वेज पॉकेट को अच्छे से ब्रेड क्रम्ब से कोट कर दिया है। अगर आप ब्रेड क्रम्ब से कोट नहीं भी करना चाहें तो आप इस तरीके से भी इसको फ्राई कर सकते हैं। वैसे भी खाने में बहुत ज़्यादा क्रिस्पी लगेगा क्योंकि हमने गेहूँ के आटे में मोइन दिया हुआ है। और ये देखिए सभी जो वेज पॉकेट्स हैं वो बिल्कुल रेडी हैं ब्रेड क्रम्ब से कोट होकर के। आप चाहे तो आप इसको इस तरीके से उठा करके फ्रिज में रख सकते हैं दो से तीन दिनों के लिए। जब भी आपका मन करे तब आप इसको फ्राई करके खा सकते हैं। तो आप इस नाश्ते को पहले से बना करके भी रख सकते हैं। अब चलिए इसको फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए ऑयल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और ऑयल यहाँ पे अच्छा गर्म हो गया है। तो अब एक एक करके जो भी वेज पॉकेट्स जितने भी आ जाएंगे मैं इसमें डाल दूँगी। और गैस का फ्लेम हमें यहाँ पे मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पर इसको हम फ्राई करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम के बीच में, ताकि अंदर तक ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। और इसको डालने के बाद एक मिनट तक बिल्कुल भी इसको टच नहीं करना है। जब नीचे से कलर जब चेंज हो जाएगा तब उसके बाद फिर हम इसको पलटेंगे और इसको पलट करके दोनों साइड से अच्छे से बिल्कुल क्रिस्पी और गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करना है मीडियम टू हाई फ्लेम के बीच में। अब इसको ऐसे ही अलटते पलटते हम इसे अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे जब तक कि पूरी तरह से क्रिस्पी ना हो जाए। और इसको फ्राई करने में टोटल तीन से चार मिनट लग जाते हैं।
और ये देखिए हमारा जो ये वेज पॉकेट्स है ये बन के बिल्कुल रेडी है, अच्छे तरीके से ये फ्राई हो गया है। बहुत ही अच्छा कलर आया है ये और बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बना है फ्रेंड्स। अब इसको हम एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम सभी नाश्ते को रेडी कर लेंगे फ्राई करके। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा गेहूँ के आटे, गोभी और मटर का मज़ेदार नाश्ता बनके रेडी है। आप इसे गर्मा गर्म खाइए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इन वेज पॉकेट्स को गर्मा गर्म बनाइए और चाय के साथ खाइए, फिर देखिए सर्दियों का जो मज़ा है वो दोगुना हो जाएगा और यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बना था। आप लोगों को फ्रेंड ये वेज पॉकेट्स की recipe कैसी लगी, अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा recipe कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलूँगी आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।